तो दोस्तों मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं YTR Tech। तो आज मैं आपको तीन थीम दिखाने वाला हूं जो कि काफ़ी बेहतरीन है। वीडियो पसंद आएगी तो यार लाइक ज़रूर कीजिएगा। वीडियो के लाइक का टारगेट है 500 लाइक्स, I hope आप पूरा कर देंगे। तो दोस्तों हमारे पहले थीम का नाम है यहाँ पर वन we to. ये आपको थीम स्टोर में मिल जाएगा विदाउट एनी इश्यू। तो बात करें यहाँ पर लॉक स्क्रीन की तो आपको कुछ इस प्रकार का चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिल जाता है और कुछ इस प्रकार का विजेट मिल जाता है। नीचे आपको फ्लैश लाइट एंड कैमरा का भी ऑप्शन मिल जाता है। अनलॉक करने के बाद आपको सैमसंग का यहाँ पर वॉलपेपर मिल जाता है और एक अच्छा सा विजेट है ऊपर, और यहाँ पर जो आइकॉन्स है वो बिल्कुल सैमसंग यूआई जैसे ही लगते हैं, जो मेरे को काफ़ी पसंद आए। बात करें यहाँ पर स्टेटस बार की तो यहाँ पर बिल्कुल चेंज कर दी गई है आपकी स्टेटस बार, जो कि देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। और आपका जो कंट्रोल सेंटर है वो भी काफ़ी चेंज कर दिया गया है, काफ़ी कलरफुल है। तो यहाँ पर कलर्स जो है वो चेंज होते हैं जब आप टैप करते हैं। तो मेरे को यार जो कंट्रोल सेंटर है वो काफ़ी अच्छा लगा इस थीम का। वॉल्यूम कंट्रोल भी यहाँ पर चेंज कर दिए गए हैं, यानी कि आपको यहाँ पर डिफरेंट लुक देखने को मिलती है यहाँ पर वॉल्यूम कंट्रोल में भी। और यहाँ पर जो फ़ोन डालर है वो भी चेंज कर दिया गया है, थोड़ी सी डिफरेंट लुक मिलती है। सेटिंग्स में जाते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार का यूआई देखने को मिलता है, जो मेरे हिसाब से बिल्कुल वन यूआई जैसे लगता है। तो यहाँ पर काफ़ी सिंपल है और यहाँ पर आप टैप करने से अबाउट फ़ोन में भी आपको वन यूआई देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर अगर आपके डिवाइस में बूट एनिमेशन है तो आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छा एक बूट एनिमेशन भी देखने को मिलेगा जब आप अपने डिवाइस को रीबूट या पावर ऑफ करके ऑन करेंगे। तो ये उन्हीं के लिए है अगर आपका डिवाइस बूट एनिमेशन को सपोर्ट करता है, तो इसमें काफ़ी अच्छा बूट एनिमेशन मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से आपको ये थीम एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। तो दोस्तों जो हमारा सेकंड थीम है वो है वोटर। ये भी आपको थीम स्टोर में मिल जाएगा without any problem. Lock screen में आपको काफ़ी अच्छा एनिमेशन यहाँ पर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर अगर हम अपने डिवाइस को चार्जिंग में लगाते हैं तो आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छा चार्जिंग एनिमेशन भी देखने को मिल जाता है। यार मेरे को काफ़ी पसंद आया ये चार्जिंग एनिमेशन, तो वेरी ब्यूटीफुल। तो बात करें यहाँ पर लॉक स्क्रीन की तो यहाँ पर आपको मिल जाता है नीचे थीम, जिससे आप थोड़ी बहुत CUSTOMIZATION कर सकते हैं। लॉक स्क्रीन में आपको कौन सी क्लॉक चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए या ये चाहिए। HOME SCREEN में भी आप क्लॉक को थोड़ी बहुत चेंज कर सकते हैं अगर आपको ये चाहिए या ये चाहिए। तो ये काफ़ी अच्छा थीम है। यहाँ पर टैप करके आप अपना म्यूज़िक कंट्रोल ला सकते हैं। तो लॉक स्क्रीन में अगर आप लेफ्ट की तरफ जाते हैं तो आपको कुछ यहाँ पर विजेट मिल जाता है और आपका ब्राइटनेस स्लाइडर मिल जाता है। आप जो है वो फ्लैश लाइट को ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं और कुछ सेटिंग्स आप चेंज कर सकते हैं। अनलॉक करने के बाद आपको काफ़ी अच्छा एनिमेशन यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर अगर हम बात करें कंट्रोल सेंटर की तो यार कंट्रोल सेंटर यहाँ पर काफ़ी यूनिक है। आप देखेंगे वेव्स आती हैं वाटर की तो काफ़ी अच्छा लगता है। वेव्स तो नहीं है, स्टिल पिक्चर्स हैं, पर मेरे को यार काफ़ी अच्छे लगे यहाँ पर ये आइकॉन्स। डार्क मोड में भी यार ये जो कंट्रोल सेंटर है वो काफ़ी यूनिक लगता है, आप देखेंगे तो मेरे को यार काफ़ी पसंद आया ये कंट्रोल सेंटर। तो दोस्तों आइकॉन्स भी काफ़ी यूनिक हैं, अगर आप यहाँ पर देखेंगे काफ़ी ट्रांसपेरेंट लुक और एक डिफरेंट डिज़ाइन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर अगर हम बात करें फ़ोन डालर की तो आपको फ़ोन डालर कुछ इस प्रकार का देखने को मिल जाता है। तो बात करें यहाँ पर सेटिंग्स की तो यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार की सेटिंग्स मिल जाती हैं जो कि एक यूनिक लुक देती हैं आपके डिवाइस को, तो मेरे को काफ़ी अच्छी लगी। तो यार काफ़ी अच्छा थीम है, आपको एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। तो दोस्तों हमारा जो लास्ट थीम है वो है समर। ये भी आपको थीम स्टोर में मिल जाएगा विदाउट एनी इश्यू। तो लॉक स्क्रीन आपको कुछ इस प्रकार की देखने को मिलेगी। नीचे आपको यहाँ पर रिचार्ज देखने को मिल जाएगा, कितना आपका डिवाइस चार्ज हुआ है। और यहाँ पर आपको कुछ विजिट देखने को मिल जाएंगे वेदर का और आपके म्यूजिक कंट्रोल का। और यहाँ पर एक काफ़ी अच्छा कैलेंडर एंड क्लॉक का विजिट मिल जाता है। और नीचे आपको यहाँ पर आपकी फ्लैश लाइट देखने को मिल जाती है। अनलॉक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार का एनिमेशन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप डबल टैप करके जो है वो अपने जो यहाँ पर जो विजिट है उसे चेंज कर सकते हैं। तो आपको दो डिज़ाइन मिलते हैं जो मेरे को काफ़ी पसंद आए। तो यहाँ पर फ़ोन डालर भी थोड़ा सा चेंज हुआ है और यहाँ पर सेटिंग्स को भी चेंज कर दिया गया है, जो मेरे हिसाब से देखने में काफ़ी अच्छी लगती हैं। एक यूनिक लुक आपको आपके डिवाइस में देंगी, तो ये अच्छा लगा मुझे। वॉल्यूम कंट्रोल की बात करें तो यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार के वॉल्यूम कंट्रोल मिल जाते हैं जो कि काफ़ी छोटे कर दिए गए हैं, तो आप रीच कर सकते हैं आसानी से, तो मेरे को काफ़ी अच्छे लगे। तो बात करें यहाँ पर स्टेटस बार की तो आपको कुछ इस प्रकार की स्टेटस बार देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आपको कुछ यूनिक कलर्स देखने को मिलते हैं कंट्रोल सेंटर में, जो मेरे को यार काफ़ी पसंद आए। आप देख सकते हैं, तो बिल्कुल ही अच्छा लगता है आपका कंट्रोल सेंटर इस थीम में। तो यार यहाँ पर ये सारे थीम थे तीन आज की वीडियो में। तो होपफुली आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो यार आज के लिए बस इतना ही।